हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं चामद भूवन सर की रिचिल जिल्दी हाथ चलाओ जोनीजा मेडम का मूठ ठीक नहीं है फोन रखो भूवन! जी मेडम क्या हुआ? क्या ही है? हाँ? क्या ही है? तुम्हें अच्छी तरह से पता है कि कल सुबहरे एक्जिबिशिन है और हमें इस फिश की डिलिवरी करनी है तो इस फिश का काम वेटा कुरा क्यों नहीं हुआ? मेडम आप मुछ पे क्यों चिला रही है? इस पे लाल रंग होना है, खुनी लाल और वह प्लायर वह पेंट लाकर नहीं दिया, तुम्हें क्या कर सकता हूं मेडम? क्यों नहीं लेकर आया? उसे वो रंग नहीं बिला, खुनी लाल अरे तुससे बोलो ना कि नहीं कर आये वह खुनी लाल रंग कोनי बया मेडम वा आग लगाने वाली बात करता है वो कह दो खुनी लाल नहीं तो खुनी लाल कहां से लाहूं वाट वहाँ, वहाँ तो स्ट्रेंज, वह ऐसा कैसे मौन सकता है, कि इस विश में इस विश में इस के होल कैसा? अपने तो बोला था मेडम, कुछ मुवमेंट दिखाने के लिए उसमें कोई मोटर वोटर लगाएंगी शाइद खून? जी मेडम, यह तो खून ही है पर यह तो पेश मॉडल है, यह तो नकली है, इसमें से इसमें से खून कैसे निकल्स? किसने किया है मेरे साथी घटिया मजा, हाँ? कौन है तुम मेंसे वो जो मुझे देदाना चाहता है? जाईदा! जाईदा! रोहित? रोहित, क्या हुआ तुमें इते खब्राएंवे, क्यो लग रहे हूँ? यह देखो यह देखो यह क्या है? यह देखो अगर इस ता चुवाना, हम लोग तो गए देखो अब क्या हो जोनिता? यह कैसे हो गया? यह नहीं हो सत्ता? अल्या, इसे प्रहा है वो? बार कड़े यह देखो यह देखो यह देखो यह देखो यह देखो अटड़ा यह यह दो किया हयाd यह हमार लिए वे यह देखो भी तो आया है यह है वो कही दिखाएं भी तो नहीं देख रहे अब भाम प में काम करो यह ही भी हम करो यह है इपर उको मैं चीक है जोग है ओए यहीफिर सेलग मजलल के डिलिवरी आ गई जी मेडम कर रकोई आ गई कितने बजे रात को देल बजे बजे मेडम बड़े एक्सपर्ट थे वो लो फटा पटाय और अंद लगा के चले गए हमें कुछ करने की जरुरूरती नहीं पड़ी अच्छा चलो देख थे वैसे भी आज का एक्जिबिशन बहुत इंपॉर्टन थे जी मुजिक मुजिकाल से आ रही है जी मेडम अंदर से आ रही है सेंटर तो अपी तख खुला नहीं है फिर अंदर से आवाज कैसे आ सकती है है रहक किए बन्धा किन लगना यहां पर कोई चूहां मर गया मेडम जी यह तो अट्टी यह तो अट्टी यह तो कर दो अट्टी कर दो कर दो कर दो सर ये म्यूजिक ये हड्डियों से बनाईवी मचली और ये हाथ से बनाईवी गोडिया ये सब क्या है सर लगता है ये मचली किसी इंसान के हड्डियों से बनाई गई है ये देखुए ये हाथों की और ये पैरों की हड्डियां और ये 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 पिंजर अरे बद्बू इन हड्डियों में जो मास है इस मास का सडन के विसे आ रही है अर तब सर किसी को मार के टांग दिया यहां पर हाँ अरे मास अभी भी लगावा हड्यों पर और मचली की तरह बना दिया ना के नोला काम सर कोई ये कैसी कर सकता है सर किसी ने किया और यहां पर लाकर लटका दिया ताके पोरी दुनिया देख सकें यहां मचली कहाँसे जया देख सरद Town है वर बंख्यों की बबद बड़ा एक्जिमिशन होने वाला था ओ और मचली का एक मौड़ आने वाला था तेकर पदा नहीं यह कैसे आगा अचली का मॉडल कहां से आने वाला था सर वाधी मशूर आटिस्ट है जॉनिता माँ जॉनिता मेडम क्या वही इसे छोड़कर गई थी है जॉनिता मीडम तो नहीं आई थी पर राजपाली वाला वॉस्ट मट बोला कि यहाँ गउं पर दो लोग आय थे डब्बे लेकर वोही लगा कर चलेगए इस जॉनिता से मिलना पड़ेगा आप वोग जॉनिता से नहीं मिल सकते क्यो नहीं मिल सकते ? क्यों आराम कर रही है? हट्टिया मिली है हट्टिया इंसान की और वो आपकी बीवी का आट वख है देखिए मेरी वाइफ ऐसा कोई काम नहीं कर सकती वो बेचारी तो खुद गायल है अभी जोनिता गायल है? क्यों? क्या हो आ उसे? कल रात में एक सुनसान सड़क में एक चोर ने जोनिता से दस लाग रुपे लूट लिए जो उसने सुबह बैंक से निका ले थे और सर उसे चोर भी पहुचाई अब आप ही बताइए उँ बिसार कैसे कुछ कर सकती है? क्या बात है सर? सुनसान रस्ते पे दस लाग रुपे लेके जा रही थी? बहुत दिलेर आ रहत है? मिस्सर चिमन जोनिता के साथ जो कुछ भी हुआ उसका बेहत अफसोस है मैं लेकिन हमारा उनसे मिलना बहुत जरूरी है सिर्फ तीन चार सवालों के जवाब चाईए उसके बाद हम लोग यहां से चले जाएंगे उन्हें कोई तकलिफ होने नहीं देंगे लेकिन सर वो तो आरम कर रही है खून का मामला है लेकिन सर मैं आफसे कह रहा हूँ अगर जोनिता हमारे सवालों का जवाब यहां पे नहीं देगी तो उसे भीरो आना पड़ेगा सोच लीजीए ठीके सर आईए ठीक आप यह रुकिया हम लोग देखे अरे आप लोग कौन है और ऐसे कैसे जिमन कौन है यह लोग C.I.D. C.I.D. आप लोग इती जल्दी जी हम बताईए कि आपके साथ हुआ क्या था सर्व कल रात की यह बात है मैं अपना काम खितम करके वरक्षप से घर आ रही थी तभी कुछ बदमाशों ने मुझे घर लिया और मेरा ब्रीफ केस मुझे चीलिया उसमें 12,000,000 रुपए थे जी जो मांक साब लोग देख रहे हैं यह सब उन लोगों की वज़े से है अब लोग इसलिए आये ना 12,000,000 रुपए 12,000,000 रुपए अले आये आये जिवनज आये आपने कहा के 10,000,000 रुपए लूटे गए थे अब यह कह रही है के 12,000,000 रुपए लुटे गए हाँ कमरे के बार से अंदर आते आते 2,000,000 रुपए बढ़ गए कमाल है खेर यवाद मुद्य की बात कर आते हैं यह वताइए एग्ज्इबिशन मे'reais इनसानों की हट्ट्जह से बनाओवा मचली का मॉडल की वे जगए द। सांट की हट्ट्जह से बनाओवा मचली का मॉडल में मैं अप ही क्या बोल रहे हैं मेरे कुछ समझ पही नहीं आ रहा है देखा साथ मेरे बीवी कितनी मासूं है जॉनिता बोल दो इने कि तुम ने ऐसा कुछ नहीं बेजा हाँ हाँ बहुत मासूं है लेकिन हमारे पास सभूत भी है और गवा भी मचली का मॉडल आप ही ने रेड्स्टोन साइन्स और आर्ट सेंटर में बेजाता है क्या? वहाँ? उसका मालक तो मैं हूँ? मेर मतलब है वहाँ मैं पार्टन हूँ? जॉनिता तुमने मेरे ही सेंटर में हड्डियों से बनी हुए मचली बेज दी? नहीं जुमन मैंने मैंने कुछ नहीं बेजा इस मैं सच मोल रही हूँ तो सेंटर के मालिक आप है कमाल है बीवी ने भेजा हड्डियों से बना हुआ मचली का मॉडल अपने ही पती के सेंटर में सब मैंने तो सिर्फ एक मचली का मॉडल मनाया था वो भी पूरा नहीं हुआ था लेकिन लेकि सार उसमें उसमें कुछ करबर थी किसी ने मुझे डराने के लिए उसमें खूण मर दिया था सब मुझे मुझे सच में नहीं बता कि वो हड्डियों के मचली वहाँ कैसे चली गई मैं सच मुझ नहीं जाती सर सच मुझ नहीं जाती कोई तो लाया होगा कोई तो वज़ा होगी हड्डियों की मचली बनाने की अगर आपको नहीं पता तो आपके वर्क्शॉप में बाकी की लोगों से पूश्टाच करनी पड़ेगी कि वो हड्डिया कहां से आई सर मुझे पताएं आपको किसकी गर्दन पकडनी चाहिए किसकी इशान और रुपेश सर ये दोनों मेरे पार्टन से इस सेंटर की उनश्टिप में दोनों ही बड़े टेड़े लोग है सर तेड़े लोगों को सीधा करना हमें आता है इशान और रुपेश वार से देखिए ये लटका है आप लोगोंने बच्चों के एक्जिबिशन के लिए सर ये सब चिमन और उसकी बीवी की हरकत है रुपेश जमान समानो अपनी ये सेंटर जितना तुम दोनों का है उसना मेरा भी है क्या मैं अपने सेंटर में एसी गिलोनी हरकत करूँगा चुपो जाओ इशान और रुपेश तुम दोनों यही रो और बागी सब बाहर चलिये चलिये चलो चलो अरे मैंने तुमसे कहा ना इस एक्जबिशन की जिमिधारी चिमान पर मठ छोड़ो अब देखो क्या हो रहा है वो अपनी बीवी जॉनिता के बाज चला गया और हम दोनों को यह सब भुवतना पड़ा है हाँ आमसे भी बात किजी आप दोनों को चिमन और जॉनिता पर शक क्यो है आप नहीं जानते इन मिया बीवी को सर एक्जिबिशन में आर्टिफिशल मचली लगाने की बजाए देखे क्या लटका दिया इन्होंने सर उन्होंने यह सब सिर्फ हम दुनों को फसाने के लिए किया है अच्छा अब अधितन नहीं किया है तो यह घड़िया कहां से लिया एक सर आपने तो का था यह इन्सान के हड़िया है उसने किसी का मुड़र किया होगा शखल से लगता है कि वह कुछ भी कर सकती है आपके सेंटर से कोई गायब है? ले सो है तदर ये हड्डियां है किसकी? करें एक नर्वार वायब है उन्वारा वायब है कि न एकशन裡 पहला ररा वा करेंग है कि अपके बड़ार वायब है कि अपके ऑन बालती है भी वायब है क्श्चorkरों कि ये इक करेंग है अच्छा? ओक, थैंक सार यह देखिये वह आसर, इस मचली में से इंसान निकला की नहीं? आँ भाइसा इस मचली में से मरने वाला भी निकला है और मारने वाला भी निकला है सर वो कैसे? इस आदिमी के उंबर पच्ची से तीस साव है लेकिन सर इसे मारा के से किया है? गोली से, यह देखो यह पसली हम गोली लगे और इसकी पूरी बोडी को काफी देर तक आसिड में डुबो के रखा गया था ताकि सारा मास गल जाए और इस खतरनाक असिड का नाम है हाइड्रोलीज असिड असिड में टुबो के लखा गया था हाइड्रोलीज असिड लेकने सारा यसेड कुनी को मिना कांसा होगा hell यह ए इसेड फ्रैक्ट्रीज में इस्तेमाल होता है खास करके कांच की फ्रैक्ट्रीज बार और मारने बृप? मतलब कुनी के बार में क्या पता चलाए? कलाकार, बहुत-बड़ा कलाकार है एक थेखो इंसान की हड्डियों को तराश तराश कर मश्ली बना दी उसके आर्ट लबर है आर्ट लबर अच्छा कुछ और बजा सकते हैं इस आर्टिस्ट के बारे में इसके उम्र बाईस से पच्ची साल है और ये एक औरत है क्या? खूनी एक औरत है? खूनी एक औरत है कमाल है गोली का गाह और कंकाल देखके आप बता दे रहे हैं कि खूनी एक औरत है मैं नहीं कह रहा हूँ ये सुबूत कह रहे हैं के देखो हाथ के अड्डियों के बीच में ये मुझे थोड़ा सा खून मिला जाहिर है ये खून उसी का होगा जिसने ये अड्डियों तराश करके मचली बनाई क्योंकि इस आद्डियों की लाश तो ऐसिड में गल गई होगी तो ये तो उसी का होगा ना सरे ये भी तो हो सकता है कि ये खूनी आर्टिस्ट नहों उसने सिर्फे बनाया हो कुमनी को जानती तो ज़र्वर हो कि उसके लिए काम जो किया है कालो ओके ओके ठीक है वो साइन सेंटर की फुटेज आके चल के देखते है वें तो आई है सरे हाँ पर सर काफी अंदेरा है कुछ ठीक से दिखाई नहीं दे रहा है अले अंदेरा हो अंदेरा हो अगर निखिल तो नहीं के फोटोग्राफ्स सारे पुली स्टीचन में पेज़ दो इनके बारे में पता लगा श्यादी इसी बोक्स में लाय गया होगा सर वो मस्लिवाला मॉडल है यह वैं में कुछ लिखा हुआ है तर दूम करस्विश कबोतर का लोगो बना है और बीपी बीपी से तो कुछ भी हो सकता है से एक काम करते है पुली गवर्मेंट रजिस्ट्रेशन इजन्स इसे पता लगा देखो कि ऐसे कोई कंपनी है कोई कोई दुकान हो जिसके लोगों में कबोतर बना हो उनके साथ यह मैच करके देखते हैं यह कबोतर शाहिद कुनी के बारे में कुछ पता चलिगाएगा सर तीनों म्यूजिक डिरेक्टर आदे देखे हम आप लोगों को म्यूजिक कपी सुनाएंगे उसे सुनकर आपको बताना है कि आप लोग क्या जानते हैं इसके बारे में ठीके सर यह तो यह तो मेरा म्यूजिक है सर I mean मैंने ही इसे रिकॉर्ड करवाया है लेकिन सर किसी को मार के उसके हड्डियन लटका दी गई है वहाँ बज़ रहा था यह म्यूजिक सर मुझे नहीं पता कि किसके मर्डर में इसका इस्तिमाल हुआ है आप लोग प्लीज मेरा यकिन कीजिए सर मैं बे गुना हूँ आपने ये पर इस किसके लिए रिकॉर्ड किया था म्यूजिक क्लास के लिए AJK स्कूल सर्वान पर लोगो था वो किसी ब्लू पिजिन लॉंडरी का है ब्लू पिजिन लॉंडरी पर ज़णा आपने इस म्यूजिक को हाँ ये तो हमारे स्कूल के बच्चों के लिए म्यूजिक है पर इसका किसी के मौद से क्या लेना देना और ये कहां मिला आप लोगों को Redstone Art and Science Center Redstone Art and Science Center फिर तो ये म्यूजिक और ये सेंटर इसके बारे में आपको हमारे स्कूल के ट्रस्टी से बात करनी पड़ेगी ट्रस्टी से क्यों? क्योंकि ये म्यूजिक हमारे ट्रस्टी ने बनवाया था और हैरानी के बाद तो ये है कि वो भी इस Redstone Art and Science Center में जाने वाले थे जाने वाले थे? हाँ पर पता नहीं गय भी की नहीं कल राज से दो तीन बार उनका फोन ट्राई कर चुकी हो लगी नहीं रहा है सर क्या नाम क्या उनका? Mr. Rohit Kumar Rohit? कहीं ऐसा तो नहीं कि ये म्यूजिक गुडिया और हड्डियों वाली मचली किसी किसम की धंकी या कोई मैसेज हो पर भी एक काम करो एग्जिबिशन की गेसलिस निकालो चेक करते हैं गुडिया मचली और म्यूजिक इन तीनों से और कौन-कौन जड़ा हुआ है शौनक ये गुडिया थे तुमारे एंडिक्राफ्ट मिल्स में थे बनती है ना क्यों पर चिमिन के साइंस हार्ट सेंटर में इंसान की हड्डियों से बनी मचली के साथ लगा हुआ था ये वाले आप डर तो गए पर हैरान नहीं हुए है नहीं नहीं सर में हैरान हुए होए ह मेरा कुछ लेना देने नहीं है सर इससे बमजाक्या किसें हो मजाक मजाक बहुत हुआ गया आइस कफूल के बता इये और मैं आप याधिला दू कि आप CIDE Biro में यहां आगोंगे भी बोलने लगते हैं सवाल पूछने से पहले ही पसिना चुट गया है अब यह बताओ वो मचली इस चीज के साथ क्यों लटकाए गए थी कोचे कुछ नहीं पता सर और वैसे भी ये गुडिया तो कोई भी खरीच सकता है बात तो सही है गुडिया दो कोई भी खरीच सकता है है ना चलो ठीक है कोई बात ने तुम जा सकते हो फ्रडी नदर रखो ये शानक पर बहुत बड़ा गड़बड़ है ये शानक सर ये देखे रोहित की फोन की आखरी लोकेशन कल रात को जॉनिता की वर्क्शॉप पर दिखा रही है और इसके बाद से उसका फोन बंद आ रहा है इसके बाद रोहित का फोन बंद आ रहा है ये जॉनिता तो हमसे जूट पर जूट बोले जा रही है जॉनिता क्या रोहित यह आया था वर्षाप के अंदर और घबराया हुआ था हां सर रोहित जी ने जुनिता मेडम को एप चिट्टी दिखाई उसको पड़ते ही जुनिता मेडम तो घबरा आगई सर ऐसा क्या था उस जट्टी में पता नहीं सर लेकिन दोनों की हालत खराब हो गए थी उसके बाद वो दूनों भाग गये उसके बाद जो हम ने देखा सर वो अप सोच भी नहीं सकते क्यों ऐसा क्या हुआ था उनके बाहर जाने के फुछ मिंटों के बाद ही हाँ अ पार यह क्या हो आपको कुछ नहीं चुप रो हो मिलकुर शांद रो यह बात यहां से कहीं बा जोजानिटो झाला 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 को मुची मार तेगा, तूम CS je 001 एपन्यटो ratio फिर ददी वदी नचे Надिो झाला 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 झाला, क्वी दद ददी जा झाला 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 जोजानिटो Brady झाला झाला एक आदनी बाहर मर रहा था और आप मेंसे कोई नहीं गया उसे बचाने के लिए सर जोनीता मैडम की हालात देखकर और रोही जी की चीखे सुनकर हम सब बहुत डरगाय थे सर पता नहीं बाहर कॉन था और मैडम ने दरवाजा खोलने से मना भी किया था कमाल है सर ये जोनीता ये कुछ गड़ लग रही है आ सर सारी बाते उसी की तरफ इसारा कर रही है बता करना पड़ेगा उस चिठी मेंसा था क्या जिसकी वज़े से इतना हंगामा हुआ हुआ है बता करना है आहा ओके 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 ठीक ठीक इंग ये अन्यूंक तांक यू था इंगलाओ जिस वह अंड़ीयां सेंटर पहुंची थी थी ना वो लॉंड़ी वैन का ड्राइवर काम पर वापस आगया है व्रीज्ड कर शारा इप पूद है किलू यही नाम है तुम्हारा है अच्छा है कि तुम छुट्टी मनागर वापस आया कब से इंतिजार कर रहे थे हम तुम्हारा है मारोमा साप आपने तुम मुझे दिन में चांद तारे दिखा दिया साप मैं साच बोल रहा हूं मुझे हड़ी के बार में कुछ भी नहीं पत किती साप इसलिए मैं आराम कर रहा था चुटी ली रखे दी सचस बतावरना एक और नहीं सब मैं सब ससस बता देगा साप पूछी आपको क्या पूछना है साप तुम्हारी वैन वहां साइंस सेंटर में कैसे पहुचा सब चैप्रेल की शाम को मुझे फोन आया था उसने किसी ने कहा और तुने कर दिया सोचा नहीं क्या होगा उसका सब उसने मुझे पच्छी हजार विजवा दिया इसलिए मैंने फिर कुछ सवार नहीं किया सब बिना सोचे समझे काम करोगे तो ऐसे ही पहसोगे इसी होगे सब कलती होगे खून तो इस ग्लासमेल में हुआ है अब वहीं हड्यों का मास उतारा गया होगा निखले काम कर इस कीलू का फोन ले लो इसको फोन करने वाले के बारे में खुद पता लगाएंगे तब तक इस ग्लासमेल में है क्या देखते हैं क्या उजाड जगे सर ये क्या सच में कीलू ने अपनी वैन यहां पर छोड़ी थी किलू के बास जूट बोलने का उप्शन है ने वह हमारे गिर्फ्त में और जूट बोलने का अंजाम वह अच्छी तरसे जानता है इस मिल में कांच तरशने का काम होता था और इसकी पूरी बोडी को काफी देर तक आइसिड में डुबो के रखा गया था ताकि सारा मांस गल जाए और इस खतरनाक आइसिड का नाम है हाइड्रोलीज आसे गुना का निकले इस से अच्छी जगा होई नहीं सकती किसी का खून करके उसकी हड्डियों को एसिड में गलाए गया है और ऐसा काम यहां हो सकता है ठीक है चेक कर लेते हैं कुछ मिलता है कि बात तबर यहां साहा हां साची यह देखी से बात तब के ऊपर खून लगा हुआ है पैक्टरिक के अंदर बात तब और बात तब में खून लगता बाड़ी पर ऐसे डाल के इसी में गलाए गया है मांस अलग हड्डिया अलग यह देखो जलेवे मांस का अंच लगता है सर यहां पर कुछ है पुरवी नहीं हात मत लगा ऐसे डोगां उंगलिया जल जाएंगे किसी और चीज से निकालना पड़ेगा एक मिल्ट सर यह कुछ है इससे निकलेगा इदा की सर यह अंगोटी पुरी तर से जल गई सर शायद उस आत्मी की यह जिसे हमारा गए से इस अंगोटी पर कोई डिजाइन बना हुआ आर लिखा है सर असमें आर गई अंगोटी गुरोई की तो नहीं वो सकते हैं लोईत की बच्पन की फ्रेंड जोनिता वह ही बताएगी किसकी इमोटी है आपका कहने का मतलब क्या है कि मैं खुनी हूँ अब ऐसे ही समझ लीजी जॉनिता जी अगर खुनी आप नहीं है तो कौन है आप ही बताईए देखिए वो सब मैं नहीं जानती लेकिन मैं सिर्व इतना जानती हूँ कि मैंने कोई गुना नहीं किया है अगर ऐसा है तो आपने अपने वर्क्शॉप में वो मचली का मॉडल जलवाया क्यों यह चुप रहने से तुमारी सच्चा ही साबित नहीं होगी दरसल सर वो मचली से खून निकलते देखकर मैं बहुत डर कही थी इसलिए मैंने उसे चलवा तिया चलिए एक और बात बताईए जवन्ती ये रिंग रोहित की है ना जिसकी तुमने मदद नहीं की ये रिंग रोहित की है ना जिसकी तुमने मदद नहीं की कीतो.. जब पढ़ा था तो बचाय क्यों ये उसे? हमें पता है के उस राद वर्क्शॉप के बाहर रोईद दुम्हारे साथ था क्या हुआ था या उसकी मदद क्यों नहीं कि तुमने बताँ कौन था उस राद दुम्हारी वर्क्शॉप के बाहर? और उस चिट्थी में क्या था, जो रोहित ने आपको दिया थे? सर्ब, मुझे नहीं समझ में आ रहा है, आप लोग, आप लोग क्या कह रहे हैं? देखे, इस वक्त मेरे पती बाहर है और मैं उनके अपसंस में आप लोगों की किसी भी सवालों का जवाब नहीं देना चाहती है, आप लोग, प्लीज मुझे, मुझे बातों में मत फसाई हम तुम्हें फसाने नहीं आए, तुम्हें बचाने आए, मचली के उस मॉडल में जो हड़ियां है वो शायद रोहित की है, जिसने भी रोहित को मारा उस रात, वो तुम्हें भी मारना चाहता था, अब जो कुछ भी है सच-सच बताओ, छूट बोलने का कोई फाइदा नही सच-सच मैं नहीं बचूंगी अब, अगला नम्मर मेरा है सच-सच, उससे कर रात, मुझ पर भी हमला किया था, ये निशान, उसी की वजह से है, सच-सच, मैं तो बच गई लेकिन, लेकिन मैं रोहित को नहीं बचा पाई सच-सच कौन था वो जो तुम्हे मारने आया था, सच मुझे, मुझे नहीं पता, सच मैं, मैं उसका चहरा नहीं देख पाई, कोई सिर्फ तुम दोनों को ही क्यों मारना चाहता हम गए, हाँ, नहीं सच, हम दोने, तीन, मैं, रोहित, और शोनक, शाहित कोई, हम तीनों से उस राज के लिए बदला ले रहा है, कौन सा राज, ये मचली तुझे बचा नहीं पाई, ये गुडिया का खेल बहुत जली खतम हो जाएगा, सर, ऐसा ही लेटर रोहित के पास भी था सर, कोई हम तीनों को तरा धंका कर हमसे पैसे एक रहा है, अच्छा, जोनिता और शाहनक, अब सब कुछ सच सच बताओ, क्या किया तुम लोगों ने, बता जोन नहीं, सर, सद, तोहजाच छे में, मैंने शाहनक ने और रोहित ने मिल कर एक छोटी से कंपनी बनाई जिसमें हम बिजनस पार्टनर्स थे, हमें उस कंपनी के लिए पैसो की जरूरत थे, और हमें इंवेस्टर मिल भी गई, समारा, उसने हमारी कंपनी में एक करोर रुपे की इंवेस्टमेंट के, कंपनी का प्रॉफिट देखके, और सारा पैसा हम तीनों ने आपस में बाठ लिया, फिर एक दिन, हम और कैसे करेंगे उसके पैसे वापस, रिलाक्स गाइस, हम लोग कंपनी को घाटे में शो कर देंगे, पेपर दो मैं दिखा दूँगा कि घाटा हो गया, प्रॉबलम के, और मैं इतनी बेखुफ हो, कि सब मान जाओंग समारा, समारा हम, तो तुम लोग मुझे घाटा दिखाओगे, हम, समारा न ऐसी ये बिजनेस खड़ा नहीं किये, पैसा दिया है, समारा, तो लेना भी जानती है, प्लीज उसे छोड़ दो, तुम चोब, पीचे आटो, आ, समारा, सम, हमने, हमने, पैसो की हेरा फिरी जरूर किये, पर हमने किसी को मारा नहीं है, वो तो सिर्फ एक, एक, एक्सिरेंट था अपस, हमने कंपनी बंद कर दी और, अपने-पने रास्ते चली गए, और अब, दस साल के बाद, हमारा पीछा करते होने, कोई यहां तक आ जाएगा, हमें नहीं पताता, सर, और सर, उस रात को, मैं रोहिक के साथ, वक्षप के बाहर इसलिए आई थी, क्योंकि मुझे उस इंसान से मिला था, जिसने यह बॉक्स और चिठी दी थी, मुझे, सर, लॉडरी में इस नमबर जे फोना है, तो उसका पोता चल गया है, वो चिमन का नमबर है, क्विक तो, वॉक्षण वाम है, जल दिया को, आप कैáticas पहँ आओ। प전पwr में जल दिएगओ दिन हाओषदा राचा, पहँ़। हो झाओध करना है, क्षछ करना है, तुम ने बताओ कि तुम सी आइडी से बचके निकले केसे हैं? तुम से किसने का कि मैं सी आइडी से बचके निकला? मतलब? सामने देखो यह सी आइडी हाँ पर कैसे है? तुम दोगार या था? तुमुचे दोगार या? हा? तुमुचे दोगार या? मैं अकहला के डुबू? तुम्हे साथ लेका डुबूँगा? डुबेगे नहीं तु? मरेगा! हेई! कोली में चलाना! पास मुदाना! पास मुदाने मार दोनी मेंसे! मैने! कोली में चलाओ! कोली में छाना! तहां, पास मुदाना! पास में चलेश कोड़त Bennett तहां में मां निकल, आख, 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 तर में बेग लिए उसे, मैंने कुछ नहीं गया, मैं तो मालवीगा के पैर में बैख गया था सर, बड़े-बड़े बैखे लोगों को हमारी जेल ठीक कर देती है, तो बाकी का जेल में बैख लेना, बेवकुफे, कुछ भी आख, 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 तो तुम रोको उसे तुम तो समारा से रिलेटेड हो ना जिसे जोनिता और उसके दोस्तों ने दोखा दिया था हाल लेकिन मैंने यह सब समारा के लिए नहीं किया वो तो कई साल पहले ही मर चुकी थी और मुझे उसके कोई पड़ी भी नहीं थी आप लोगों को लगता होगा कि यह सब बदला है लेकिन यह बदला नहीं थी तुमने ऐसा गिनोना जुर्म किया क्यों मैं समारा के दोखर की बेटी उन्होंने मुझे अपनी बच्ची की था समारा के मरने के बाद सारी प्रॉपटी मेरे नाम हो गए थी क्योंकि उनको कोई वार इसे नहीं था लेकिन मैंने अपनी बेवकुमी के वज़े से सारी प्रॉपटी गवा दी और जिंदा रहने के लिए एक मामुली सी नौकरी करने पड़ी हाँ करणों के करजे में डूम गए मैं अब रोहित शौनक और उनके पुराने कंपनी के कागजाद वो धंकियां रोहित के दर्दनाक मौत मैं मैं समारा के पुराने ओफिस गई थी वहाँ पर मैंने कुछ कंपनी के पुराने पेपस देखे तब मुझे पता चला कि उन तीनों ने समारा को दोखा दिया था मैं चाहती तो मैं पुलिस में जा सकती थी लेकिन पैसे में मेरी जान अटके थी तो तुमने तीनों को ब्लैक मेल करने की सोची सचामी लोग हैं मोटी रिकम मिल जाएगी हाँ जब जॉनिता और शौनक की बारी है तब तो वो उन्हें बचाना चाहता था अच्छा तो रोईत तुम्हारे प्लान के बीच में आ गया इसलिए मारा गया है ना हाँ और उसकी वो हालत देखकर ही जॉनिता और शौनक ने हमें पैसे दिये लेकिन आप सब पीच में और मेरा सारा केया चोपन का दिया कितिनी प्लानिंग अपने पैसों को संभालने में लगाया होता तो इस हालत में नहीं होती जुर्म के रास्ते चलने पे पैसे नहीं जेल की सलाखें मिलती है और जो जुर्म तुम लोगे ने किया है उसकी एक ही सजा है फासी झाल झाल झाल